अंग्रेजी में कुछ ऐसे भी शब्द हैं जो केवल बहुवचन में उपयोग होता है। There are many nouns which are used only in plural, they are not used in singular, क्योंकि उसके एक से ज़्यादा अंग होते हैं। It has more than one part. तो ऑलरेडी वो नाम तो एक है, लेकिन उसके एक से ज़्यादा भाग हैं, तो वो बहुवचन ही माना जाएगा। यद्यपि उस पूरे पार्ट को मिलाकर एक ही नाम दिया गया। In other word, there are few words, few nouns which are used in plural only. There are no singulars to it. And when they are used likewise, it is so because it has more than one part. You must be wondering, what am I talking about? Scissors. S C I S S O R S. Scissors माने कैंची। सीजर नहीं बोलते, सीजर्स यानी कैंची, right? So there are few more words which, uh, which have, uh, plural. For example, दूसरे शब्द जिसके दो पार्ट होते हैं, ऐसे हम देखें कुछ कपड़ों के नाम, औजारों के नाम में मैंने सीजर्स बताया, ऐसे ही कपड़ों के नाम, कपड़ों में भी ऐसे बहुवचन ही होता है। कैसे होता है बहुवचन? जैसे ट्राउज़र नहीं बोलते, पैंट को क्या बोलते हैं? ट्राउज़र्स। पैंट को क्या बोलते हैं? ट्राउज़र्स। दो भाग की बात मैं कर रहा था, क्या है दो भाग? पैंट के दो जो पैर का हिस्सा बनाया जाता है, they are two part, they are more than one, वो वैसे ही बहुवचन है और कहीं एक जगह आके ऊपर मिल गया है। So it is always treated as plural, there is no singular for it. कितने अलग-अलग तरह के देखिए नियम हैं। There are few words which are used both in singular and plural. There are words which are used in singular separately, plural separately. And now here comes an example where certain words are used only in plural. और कपड़ों में तो ऐसे बहुत सारे हैं। उदाहरण के लिए जैसे मैंने बताया, ट्राउजर्स, ऐसे ही स्पेक्टिकल्स। स्पेक्टिकल्स क्या है? I am going to the market to buy spectacles. Spectacles मतलब चश्मा, स्पेक्टिकल्स यानी चश्मा, लेकिन एस लगा रहता है, बिना एस के वो कोई शब्द नहीं है, और यदि है तो उसका दूसरा अर्थ है स्पेक्टिकल यानी दृश्य। लेकिन यदि चश्मे की बात कर रहे हैं, नाउन की बात कर रहे हैं, तो स्पेक्टिकल्स।
चश्मे की यदि बात करें, noun में भी चश्मा, collective noun, then it is called spectacles, बहुवचन। ऐसे ही trousers, jeans, J E A N S, jeans हम सब लोग पहनते हैं। कभी आपने सुना है वह जीन पहना हुआ है? That is wrong. The correct use is always add S to jean and it is used in plural only. He is wearing jeans. Jeans originated from America. Jeans is put to the culture of other countries by America. The use of jeans all over the world shows the dominance of hegemony of America. पूरे दुनिया में जीन्स का उपयोग अमेरिका के वर्चस्व को बताता है, क्योंकि जीन्स कहाँ से आया? अमेरिका से। उसकी शुरुआत अमेरिका से हुई। ऐसे ही शॉर्ट्स, छोटे पैंट को, हाफ पैंट को हम क्या बोलते हैं? शॉर्ट नहीं बोलते, उसको बहुवचन में ही उसका उपयोग होता है और वो क्या कहलाता है? शॉर्ट्स। क्या कहलाता है? शॉर्ट्स। सिमिलरली पजामास, पजामा दे दो, पजामा नहीं पजामास होता है। So we, we have examples where the words nouns can be used only in plural, not in singular. तो औजारों के मामले में हमने देख लिया कैसे सीजर्स, स्पेक्टिकल्स, और कपड़ों के मामले में हमने जाना, और ऐसी कुछ और संज्ञाएं हैं जैसे thanks, T H A N K S, thanks, thank नहीं होता, thank नहीं होता, thank is not the noun, thanks is the noun. ऐसे ही आ, अगला शब्द है, आ, हम यूज कर सकते हैं alms, A L M S, alms. Alms क्या होता है? आम माने A L M S, alms माने दान, आर्म्स माने दान, राइट। तो इसका उपयोग कैसे होगा? आर्म्स का उपयोग, many beggars sit near the temple waiting for alms. Beggar यानी भिखारी। Many beggars sit near the temple waiting for alms. Alms यानी एक तरीके का दान। ऐसी रिचेस, रिच माने अमीर होना, rich, he has become rich. और रिचेस मतलब अमीरी। He is known for, Ambani is known for its riches, अमीरी।
रिचेस यानी अमीरी, ये NOUN है। मैं NOUN की बात कर रहा हूं, ये आप याद रखेंगे कि NOUN का बहुवचन कैसे होता है। रिचेस डू मैनी थिंग्स, अमीरी से बहुत सारे काम हो जाते हैं। Riches do many things, right? So now here we have some examples of words which are used only in plural. Other examples are of different kinds. Now देखिए अभी हमने क्या सीखा? अभी हमने सीखा ऐसे शब्द जो केवल बहुवचन में उपयोग होते हैं। अब हम देखें कि लगते तो बहुवचन है लेकिन है एक वचन। वेरी फनी अगेन, लगते तो बहुवचन है, अपेरेंटली प्रथम नजर में ऐसा लगता है कि ये बहुवचन है लेकिन है एक वचन। ऐसे भी NOUN है। और ये ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हमने जाना कि बहुवचन बनाने के लिए एस या ई एस लगा दो तो बहुवचन हो जाता है, ऐसा हमने जाना। लेकिन कई ऐसे NOUN हैं जिसमें ऑलरेडी एस लगा हुआ है तो हमको लगता है ये बहुवचन है। उदाहरण के लिए मैथमेटिक्स, ये बहुवचन है स्वयं में, I mean ये एक वचन है वैसे, पर दिखता है बहुवचन क्योंकि एस लगा है। ऐसी फिजिक्स, एस लगा है तो बहुवचन दिखता है पर नहीं है। Physics is a subject, mathematics is a subject, electronics is a subject. Electronics का अर्थ ये नहीं कि बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक, नो। मैथमेटिक्स का अर्थ ये नहीं कि बहुत सारे मैथमेटिक्स की चीज। मैथमेटिक्स इज वन सब्जेक्ट, ये एक विषय है। तो मैं क्या कहना चाह रहा हूं, there are many words which end up with S and give us the feeling that they are plural, but in reality they are not plural, they are singular. वास्तव में वो एक वचन ही हैं। मैथमेटिक्स एक वचन, फिजिक्स एक वचन, इलेक्ट्रॉनिक्स एक वचन। ऐसे ही news, N E W S, news क्या है? एस लगने से ऐसा लगता है कि एक खबर माने न्यू और बहुत सी खबरें मतलब न्यूज़, ऐसा नहीं है। न्यू मतलब नया होता है, चाहे वो एक खबर हो चाहे दो खबर हो, हम न्यूज़ ही बोलेंगे। क्या बोलेंगे? News, N E W S. तो न्यूज़, न्यूज़ एक वचन है वास्तव में। कई बीमारियां भी एक वचन है, लगती है, लगती है बहुवचन। जैसे मीजल्स, मीजल्स आपने सुना है, M E S L S, measles. ऐसे आपने मम्स सुना है, मम्स यहाँ पर जो फूल जाता है गाल में, तो वो मम हो गया, मतलब एक हुआ नहीं, मम्स एक वचन ही है, यद्यपि उसमें एस लगा हुआ है।
रिकेट्स एक बीमारी है जिसमें कड़ापन आ जाता है, रिकेट्स। ऐसी mumps, likewise measles, they have S into it, giving you the feeling that they are plural, but in reality they are not plural, they are singular. The same thing about some sports also. कुछ खेलों के बारे में भी ऐसे ही है <laughs> कि एक वचन है लेकिन लगते हैं बहुवचन हैं तो
I talk as a fan. We we love we love seeing you guys squirm and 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 shake the arm shake in the back.
You probably do because you just you you know you you like that bad stuff, don't you?
एक वचन। billiards, billiards आपने देखा होगा, billiard game which is played
It's that feel, that
Yeah,
with
feeling.
that's right.
small multi coloured balls on the table.
Okay, so what is he doing here? He's got uh okay.
तो billiards is otherwise एक वचन, लेकिन उसमें एस लगा हुआ है तो लगता है ये बहुवचन।
Oh, what is he? A four ball.
Four ball in,
ऐसे ही आ,
Oh, he's got the solids.
yeah, four
दूसरे कुछ और
Wow, what is
ball in the corner.
खेल हैं जिसमें हम बात कर सकते हैं।
he playing it off the 13?
Now these are the
Oh, he did it.
Well read.
words which have
Oh, he hooked himself.
But th- that is a Chris Melling special right there.
S into it, giving us the feeling that they are plural, but in reality they are not.
Okay, he nudges, he makes the four, nudges the 13.
No news is a good news. No news is a good news. News एक वचन है जैसा मैंने बताया। Measles is infectious. Measles are infectious नहीं, एस लगने से बहुवचन नहीं हुआ। ये उदाहरण जरूरी है आपको समझना। मीजल्स आर डेंजरस बीमारी, no, measle is, measles is. Billiards is my favourite खेल, favourite game. India won by an innings. Inning कोई शब्द नहीं, I double N I N G, inning, ये कोई शब्द नहीं, इनिंग्स है। India won cricket by an innings, an innings, an एक वचन के लिए आता है और एस नॉर्मली बहुवचन के लिए जोड़ते हैं, इसलिए कंफ्यूजन है। ऐसा ना हो, इनिंग्स स्वयं में एक वचन ही है, यद्यपि इसमें एस जुड़ा हुआ है। यदि एक शब्द हम देखें means, M E A N S, to mean मतलब अर्थ होना। I mean you are, you are honest, I mean you are honest. मेरा कहने का अर्थ है कि आप ईमानदार हो, ये तो मीन से हुआ। लेकिन कई बार मीन शब्द का उपयोग एक वचन और दो वचन दोनों अर्थ में होता है जब हम एस लगा देते हैं। अब देखिए, मीन्स शब्द का एक वचन एक अर्थ है, मीन्स शब्द का बहुवचन एक अर्थ है। जब इसका अर्थ वेल्थ है तब हम मीन्स बोलते हैं, मीन्स वेल्थ, राइट। तो we can understand कि तो मीन्स का जो प्रयोग है एक वचन दो वचन दोनों में होता है। जब इसका अर्थ वेल्थ है तो हमेशा बहुवचन होगा।
Nouns को प्लूरल बनाने की क्रिया में now let us move to the next set of rules. कुछ और हम नियम जानें। और ये मैं बार बार आपको कह रहा हूं कि ये नियमों को एक जनरल नियम ही माने, not very hard and fast. We move to the collective noun. Collective noun में एक वचन होता है और एक वचन होते हुए भी बहुवचन में प्रयुक्त होता है, ये आप जान लें। आर्मी मैंने आपको बताया, और उसका बहुवचन क्या है? आर्मीज। ये एक अलग ग्रुप है नाउन्स का। लेकिन दूसरी ओर पीपल है। People is what? Collection of persons. Army is what? Collection of soldiers. Similarly, cattle is what? Collection of animals. Poultry is what? Collection of hen, right? लेकिन आर्मी जो है उसको आर्मीज भी बनती है। विभिन्न देशों की armies, the armies of different countries have come together for exercise, ये हमने पहले पढ़ा है, यस। लेकिन जैसा आर्मी का आर्मीज बनता है, ऐसे पीपल का पीपल्स नहीं बनता, ऐसे ही पोल्ट्री का पोल्ट्रीज नहीं बनता, कैटल का कैटल्स नहीं बनता, जेंट्री का जेंट्रीज नहीं बनता। To, to make it more clear, let's make some sentence. All these poultries are mine. There are many poultry in on Dhamtari road. Poultries नहीं बोलेंगे, जैसे आर्मी का आर्मीज बोले, ऐसे पोल्ट्री का पोल्ट्रीज नहीं बोलेंगे। There are all these poultry are mine. There are many poultry on Dhamtari road. Whose cattles are these? ऐसा नहीं बोलेंगे। Whose cattle are these? Whose cattle? Cattle is what? वो स्वयं बहुवचन है। बहुत सारे जानवरों के समूह को कैटल बोलते हैं। Whose cattle are these? पर आप तर्क देंगे कि सर आर्मी में भी ऐसे बहुत सारे सोल्जर्स हैं। Yes, you are right, but that is an अपवाद। ऐसी ही चीज़ों को आपको याद रखना, ऐसे ही आपको दिमाग में बैठाना है कि किसका प्लूरल कैसे बनता है। And that is what is funny about English.
Whose cattle are these? Who are these people? हम ये नहीं कहते who are these peoples. People स्वयं में एक झुंड है, लेकिन उसको बहुवचन जैसा उपयोग करते हैं। Who are these people? There are few gentry in the town. Gentry मतलब ग्रुप ऑफ पीपल, अच्छे लोग। There are few gentry in the town, अच्छे लोग कम हैं शहर में। Right, that's, please note this particular point कि कलेक्टिव NOUN एक वचन होते हुए भी बहुवचन में हमेशा प्रयोग होगा। ऐसे कौन-कौन से कलेक्टिव NOUN हैं? तो we have learn few which are of very much daily use in our life. Cattle, people, poultry, particularly Raipur is full of poultry. Raipur is full of poultries नहीं बोलेंगे। रायपुर में बहुत सारी पोल्ट्री हैं, इसके लिए हम पोल्ट्रीज नहीं बोलेंगे, पोल्ट्री स्वयं में बहुवचन है। राइट? जहां हम कॉमन NOUN की तरह पीपल का अर्थ है, तो नेशन एक वचन और दो, बहुवचन दोनों में प्रयोग होता है। यदि हम जातिवाचक संज्ञा की तरह प्रयोग करें पीपल, तो नेशन जो है वो एक वचन और बहुवचन दोनों में उसका प्रयोग होता है। राइट? जैसे the Japanese are a hard working people, there are many different peoples in Europe. अब देखिए ये क्या हुआ, ये एक बड़ा अलग उदाहरण, जाति कॉमन NOUN की तरह प्रमुख यदि हम इसका उपयोग करते हैं, not as collective NOUN. यदि कॉमन NOUN की तरह हम प्रयोग करते हैं, कॉमन NOUN का अर्थ होता है जो हमने जैसे पढ़ा जातिवाचक संज्ञा। यदि हम जातिवाचक संज्ञा के रूप में उपयोग करते हैं तो उस समय में नेशन का ध्यान में रखते हुए हम फिर पीपल का बहुवचन भी बना लेते हैं, क्योंकि वो अलग-अलग नेशन को बता। उदाहरण के लिए there are many different peoples in Europe, ये सही है, but the Japanese are a hard working people, ये एक देश का है तो वहाँ का पीपल, लेकिन कई देशों के पीपल की बात करें तो पीपल्स होगा। Is it clear? It's like army, यदि कई देशों के आर्मी की बात कर रहे हैं तो आर्मीज हो गया, ऐसे ही पीपल का पीपल्स हो गया। अब now we come to the next rule, next set of rules. Next set of rules में एक हमने नियम बनाया था, बताया था आपको कि there are many nouns made of more than one word. बहुत से ऐसे NOUN हैं जो दो शब्दों से बने हैं और उनको जोड़ दिया गया है, जैसे ग्रैंडफादर और उसका बना ग्रैंड, उसमें से एक को चेंज कर दो तो वो फेमिनिन हो जाता है। ये सुना था, ग्रैंडफादर बना ग्रैंड मदर। ऐसे ही there are many nouns like this only consisting of more than one word. Grandfather grandmother तो स्वयं एक वर्ड बन गया, लेकिन ऐसे बहुत से NOUN हैं, संज्ञाएँ हैं जो कई शब्दों से बनी लेकिन एक संज्ञा है, उसमें से कुछ को चेंज करना होता, मुख्य शब्द में एस लगाना होता। यदि एक से ज़्यादा शब्दों से बना है वो संज्ञा, तो जो मुख्य शब्द है मेन, उसमें एस लगा दो। उदाहरण के लिए बहुत सामान्य शब्द है, दामाद को क्या बोलते हैं? दामाद को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? Son in law. Son in law. बहू को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? डॉटर इन लॉ। तीन शब्द हैं, डॉटर इन लॉ। दामाद के लिए सन इन लॉ। ऐसे ही जो जिसको हमने ले लिया है, गोद लिया है, ऐसी बहन को क्या बोलेंगे? Step sister, step daughter, step mother. जब ऐसे शब्द हों जो एक से ज़्यादा शब्द से बने हैं, तो जो मेन शब्द है, मेन शब्द में एस लगा दो। उदाहरण के लिए मेन शब्द क्या है? जैसा मैंने पहला शब्द आपको कहा सन इन लॉ, इसमें मेन शब्द है सन, लॉ नहीं है, मुख्य शब्द सन है, तो सन में एस लगा दीजिए, सन्स इन लॉ। और याद रखिए सन की स्पेलिंग जिसका अर्थ पुत्र है, उसकी स्पेलिंग एस ओ एन है। आज भी बहुत लोग अनजाने में सन के लिए एस यू एन लिखते हैं, और एस यू एन सन मतलब होता है सूरज। और पुत्र के लिए जब सन का उपयोग करना हो तो उसकी स्पेलिंग है एस ओ एन, और दामाद के लिए S O N son in law. और बहुत से दामाद हों तो जो मूल शब्द है, सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण शब्द है, उसमें बहुवचन में एस लगा दो तो वो क्या हो गया? Sons in law, daughters in law. दूसरा देखिए स्टेप सन्स, स्टेप में एस नहीं लगाना है। मैंने ये नहीं कहा कि जो पहला शब्द है उसमें एस लगाना है, मैंने आपको कहा है जो मेन शब्द है, मेन मुख्य शब्द। तो मुख्य शब्द क्या है यहाँ पर? Step sons, step daughters, step mother, यदि ऐसा है तो। सिमिलरली तो हम ये कहेंगे मेड सर्वेंट, मेड सर्वेंट यानी मैंने बताया काम करने वाली बाई, तो मेड सर्वेंट्स हो जाएगा, मेड्स सर्वेंट नहीं होगा। Is it clear? तो this is a very important thing that you must know कि यदि कंपाउंड NOUN है, Compound noun जिसे हम कह सकते हैं because they are made of more than one word. तो एक कंपाउंड NOUN में बहुवचन शब्द में एस जोड़ दीजिए और वो बहुवचन हो जाएगा। जो मुख्य इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो शब्द है उसको बहुवचन कर दीजिए तो वो बहुवचन हो जाएगा पूरा। Commander in chief, commander in chief किसको बोलते हैं? सेना के मुखिया को कमांडर इन चीफ। बहुवचन क्या होगा? Commanders in chief. Commanders in chief. Chief का बहुवचन मत बनाइए। आपने चीफ पढ़ा है ऊपर कि चीफ का बहुवचन क्या है? चीफ्स। नहीं, आपने पढ़ा है चीफ का बहुवचन है चीफ्स, एस लगता है, पर यहां पर चीफ मुख्य शब्द नहीं है। कमांडर इन चीफ में मुख्य शब्द कमांडर है, इसलिए कमांडर में एस लगाइए तो बनता है commanders in chief. Another one word, main शब्द में एस लगाना मैंने बताया, लेकिन here is another word, man of war. He is a man of war, मतलब लड़ाई के अनुभव वाला आदमी है, सतत रूप से लड़ाई में व्यस्त रहा है। उसका बहुवचन मैन ऑफ वॉर का बहुवचन क्या होगा? वही होगा जो मैन का बहुवचन है। मैंने आपको बताया कि मुख्य शब्द को बहुवचन कर दीजिए तो वो पूरा शब्द बहुवचन हो जाता है। इसीलिए ये उदाहरण आपको लिया जा रहा है। मैन का बहुवचन मेन है तो पूरा बहुवचन क्या होगा? मैन ऑफ वॉर। क्या होगा? मैन ऑफ वॉर, राइट? क्योंकि अब now let's come to another thing, spoonful and handful. Spoonful और हैंडफुल एक शब्द है, एक शब्द माने जाते हैं, इसीलिए हम उसको स्पूनफुल्स बोलते हैं और हैंडफुल्स कहते हैं, क्योंकि ये एक शब्द है स्पूनफुल। स्पूनफुल मतलब क्या होता है? Give me a spoonful of sugar, मतलब क्या हुआ? एक चम्मच पूरा भर के मुझे शक्कर दो। Give me a spoonful of sugar मतलब एक चम्मच में पूरा शक्कर दो। हैंडफुल मतलब क्या होता है? There were only handful of people in the programme. उस कार्यक्रम में केवल बहुत कम लोग आए। हैंडफुल मतलब बहुत कम। अब इसका बहुवचन बन सकता है क्योंकि ये एक ही शब्द है। Handfuls of people are attending my programme. मेरा जो कार्यक्रम है वो बहुत कम लोग अटेंड कर रहे हैं। यदि मुझे ऐसा बोलना है तो क्या बोलेंगे? Handfuls of programme, handfuls of people. ऐसे spoonfuls of sugar is being provided there. वहां पर चम्मच भर भर के दिया जा रहा है। Spoonfuls of sugar is being served to everyone.
राइट ये ये इसको आप याद रखें, क्योंकि शब्द एक ही है। कमांडर इन चीफ एक शब्द नहीं है, स्टेप मदर एक शब्द नहीं है, सन इन लॉ एक शब्द नहीं है। बीच में आप देखेंगे हाइफन बना हुआ है। हाइफन किसे कहते हैं? H Y P H E N, hyphen. Hyphen मतलब वो आड़ी लाइन जो बीच में शब्दों में डाली जाती है, हाइफन। तो this is hyphen, इसमें डला हुआ वो अलग अलग शब्द है, लेकिन यहाँ पर हैंडफुल, स्पूनफुल एक ही हों। अब एक चीज़ और इसी इसी संदर्भ में आपको ये जानना जरूरी है कि इसका मतलब ये नहीं हुआ कि जैसे ब्रैडमैन या ब्राह्मण, B R A H M A N, Brahman, ब्राह्मण में आप उसको एम ए एन में ए हटा के ई कर दिए और ब्राह्मण बन गया। नहीं, ब्राह्मण तो एक ही शब्द है, वो किसी दो शब्दों को मिलाकर एक शब्द नहीं बना है। तो ब्राह्मण को ब्राह्मण को उसमें ई को हटाकर ए को हटाकर ई नहीं बना सकते। ऐसे ही मुसलमान, मुसलमान का एम ए एन जो आखिरी में उसे एम ई एन नहीं कर सकते, राइट? तो वो क्या बनेगा? ब्राह्मण्स होगा, मुसलमान्स होगा। Am I right? Try to understand what I am trying to say. If I said that because these words are spoonful or handful are single words, you add s and become plural. That doesn't mean that wherever MAN comes, it becomes MEN for plural. That doesn't mean wherever MAN comes, it becomes MEN for plural. And examples like Brahman, Musalmans will confuse you. So don't be confused. They are single name by themselves, and so they will remain as MAN, and you add S to, you suffix S with that. Am I clear? Now, English is a language. It is the richest language. Why richest? What do you mean by richest language? Richest language मतलब उसमें सभी अवसर, सभी मौके, सभी स्थितियों के लिए उसके पास शब्द हैं, वाक्य बनाने का भंडार है। और इसका एक कारण है कि अंग्रेजी भाषा जो है वो पूरी दुनिया में है, पूरी दुनिया में फैली हुई है। तो दुनिया में फैली हुई है तो दुनिया की जो विभिन्न भाषाएं हैं उससे उसने अपनी भाषा को रिच किया है, उससे उसने अपनी भाषा को बढ़ाया है, वहाँ से उसने बहुत से शब्द लिए हैं। उदाहरण के लिए भारत से उसने जैसे घी, जी एच डबल ई, ये अंग्रेजी में घी ही मिलेगा आपको डिक्शनरी में लिखा हुआ।
Right? उसके लिए कोई दूसरा शब्द नहीं है। ऐसे ही there are many word which British have taken from other languages in the world. बहुत सारे शब्द हैं जो दुनिया के अन्य भाषाओं से अंग्रेजों ने लिया है और इस प्रकार वो अपने अंग्रेजी की भाषा को बढ़ा रहे हैं और यही उनकी सफलता का कारण है। That is the reason for their success. Now when they have borrowed word from other language, how do they make it plural? जब उन्होंने दूसरी भाषाओं से विभिन्न शब्द लिए हैं, जब उनकी शब्दावली में अन्य भाषाओं के शब्द हैं, तो कैसे उन्होंने उसका बहुवचन बनाया है? Let us come to some of them. एक तो, और उसके कुछ नियम भी हैं। एक तो बता दें, बड़ा funny, maximum, M A X I M U M, maximum एक शब्द है, मतलब क्या होता है मैक्सिमम? यानी अधिकतम, राइट? मिनिमम माने न्यूनतम। मैक्सिमम का बहुवचन क्या है? मैक्सिमा। एम यू एम को उन्होंने एम ए कर दिया, मैक्सिमा। सिमिलरली इंडेक्स, इंडेक्स क्या होता है? विषय सूची। इंडेक्स यानी विषय सूची। आपकी किताब के पहले पन्ने में इंडेक्स होता है, उसका बहुवचन। बहुत सारी किताबों के इंडेक्स को लेकर मैं बैठा हूं तो क्या मैं बोलूंगा? Indices, I N D I C E S. Index का बहुवचन इंडाइसेस है। मैक्सिमम का बहुवचन मैक्सिमा है। रेडियस, जो लोग मैथमेटिक्स के स्टूडेंट हैं या टेंथ तक जिन्होंने मैथमेटिक्स पढ़ी है, वो रेडियस शब्द से वाकिफ होंगे। आजकल रेडियल टायर आ रहे हैं, रेडियल टायर बना है शब्द रेडियस से। रेडियस मतलब क्या होता है? एक सर्किल यदि बनाएं तो केंद्र से सर्किल की लाइन तक यदि एक लाइन खींचें तो वो लाइन कहलाती है रेडियस। तो रेडियस का बहुवचन क्या होगा? रेडियाई, डबल आई लग जाता है। क्या हो जाता है? डबल आई हो जाता है। हिप्पोपोटामस एक जानवर है, हिप्पोपोटामस का बहुवचन क्या हो जाता है? हिप्पोपोटामाई, डबल आई लग जाता है। यूएस हट जाता है, रेडियस का यूएस हट जाता है, हिप्पोपोटामस का यूएस हट जाता है और डबल आई लग जाता है, हिप्पोपोटामाई। ऐसे ही फार्मूला, मैं उन्हीं शब्दों को ले रहा हूं जो आपके डे टू डे लाइफ से जुड़े हुए हैं। फार्मूला, एक फार्मूला मुझे बताना और मुझे बहुत सारे फार्मूले बताना तो क्या बोलेंगे? या मुझे बहुत सारे फार्मूले आते हैं, I know many formulae, F O R M U L A formula है और बहुवचन है F O R M U L A E.
फार्मूलाज भी बोलते हैं पर वो बहुत कम। असली जो उसका अर्थ है, असली जो ज़्यादा उपयोग में है और जो स्टैंडर्ड इंग्लिश का शब्द है वह है फार्मूली। क्या है? फार्मूली। सिलेबस का बहुवचन क्या है? सिलेबस सिलेबस का बहुवचन होता है सिलेबाई। छत्तीसगढ़ बोर्ड का सिलेबस, एनसीईआरटी का सिलेबस, सी और पंजाब बोर्ड का सिलेबस, एमपी बोर्ड का सिलेबस, ये सबको लेके मैं बैठना चाहता हूँ। So please bring me syllabi of these four places. तो सिलेबस का बहुवचन क्या हुआ? सिलेबाई। मेमोरेंडम, मेमोरेंडम मतलब किसी को पत्र देना, किसी कार्यवाही हेतु। अधिकारी को कुछ पत्र देते हैं जब किसी कार्रवाई हेतु, तो एक मेमोरेंडम कहते हैं उसे। मेमोरेंडम का बहुवचन होगा मेमोरेंडा। मैंने बताया ना आपको, एम यू एम आता है तो आ हो जाता है। मैक्सिमम का मैक्सिमा, मिनिमम का मिनिमा, मेमोरेंडम का मेमोरेंडा, रेडियस का रेडियाई, हिप्पोपोटामस हिप्पोपोटामाई, और इंडेक्स का होता है इंडाइसिस। ये बहुत अच्छी इंफॉर्मेटिव जानकारी है इंडेक्स, क्योंकि आपको डेली ये बहुत काम आता है। इंडेक्स का बहुवचन इंडाइसिस है, राइट। अब ये जो मैंने शब्द बताया ये कुछ लैटिन वर्ड्स थे। देखिए जरा ग्रीक वर्ड में क्या है, क्योंकि अंग्रेजी बहुत सारी भाषाओं से मिली है, तो हम ग्रीक वर्ड से क्या है इसको थोड़ा देख लें। और खासकर अंग्रेजी में लैटिन और ग्रीक बहुत ज़्यादा है। ग्रीक वर्ड में क्राइसिस, क्राइसिस मतलब समस्या। I am in a crisis, मैं एक समस्या में हूँ। लेकिन जब बहुत सारी समस्याएं हो जाएं तो crisis, C R I S E S, crisis एक कॉमन शब्द है। India is in financial crisis, Bharat एक आर्थिक समस्या में है। That family is in crisis, उनका मकान बह गया बाढ़ में, so that family is in crisis and that family is facing many crisis, तो वहाँ क्राइसिस हो जाएगा, एस ई एस। ऐसी बेसिस, आपके कहने का आधार क्या है? What is the basis of what you are saying, आपके कहने का आधार क्या है? What is the basis of what you are saying, तो उसका बहुवचन हो जाएगा basis, B A S E S, basis. Basis यानी बहुत सारे आधार। एनालिसिस, एनालिसिस मतलब विवेचन, और बहुत सारे विवेचन हो तो एनालिसिस, एस ई एस हो जाता है। तो एक आप ये देख सकते हैं अंदाज से कि जैसे अम है वो आ हो जाता है, हिप्पोपोटामस जैसा अस है तो डबल आई हो जाता है, रेडियस हिप्पोपोटामस डबल आई हो जाता है, डबल आई। और ऐसे ग्रीक वर्ड में आप देख सकते हैं कि जो I S है वो ई एस में बदल जाता है। Axis, axis, crisis, crisis, basis, basis, analysis, analysis, और ऐसे और बहुत सारे, there are many other words. Criterion एक वर्ड है, क्राइटेरिया, क्राइटेरिया आपने सुना होगा, क्राइटेरिया, इसका क्राइटेरिया क्या है? क्राइटेरिया मतलब आधार। यहाँ भी इस नौकरी में सिलेक्शन का क्राइटेरिया क्या है? और नॉर्मली हम क्राइटेरिया शब्द एक वचन के लिए उपयोग करते हैं कि इसके सिलेक्शन का आधार बताओ। तो यार नौकरी का आधार है कि आपको ट्वेल्थ पास होना है, तो ये तो क्राइटेरिया नहीं हुआ, ये तो एक ही आधार बता रहे हो। क्राइटेरिया बच्चों बहुवचन है। क्या है? क्राइटेरिया बहुवचन है। एक्चुअली एक वचन है क्राइटेरियन, याद रखेंगे, एक वचन है क्राइटेरियन। इस नौकरी का क्राइटेरियन क्या है? तो मैं कहूँगा इसका क्राइटेरियन केवल ट्वेल्थ पास, और या मैं कहूँगा इसके बहुत से क्राइटेरिया हैं। So this is from Latin and also from Greek. Now let's come to the Italian. Italian word में भी कुछ हैं, बट है ना, एक ही एग्जाम्पल हम लेते हैं, बैंडिट। बैंडिट मतलब क्या होता है? आपने सुना है ये शब्द bandit? Those who love going for films and those who love going for good films, quality films, they would be knowing a film called The Bandit Queen. आपने जो लोग पिक्चर का शौक रखते हैं और अच्छी पिक्चर देखने का, एक बहुत प्रसिद्ध पिक्चर आई थी Bandit Queen. Bandit Queen was a film on Phoolan Devi, one of the very few lady dacoits of India, who went on to become member of parliament later. उसके, उसको लेकर, उसके जीवने को लेकर ये पिक्चर बनी थी। तो बैंडिट और का बहुवचन है बैंडिटी, ये लैटिन का है। ऐसे ही फ्रेंच में मैडम, मैडम का बहुवचन madams. But then there are few words which, which are not used so commonly, so we can avoid. But what we should know is that there are words from other languages taken into English and converted into plurals as per their, uh, as per their convenience. Now, from Hebrew also there are few words taken, from French also there are few words taken, और कुछ संज्ञाओं के तो, uh, दो बहुवचन रूप होते हैं। There are few words, few nouns which have दो जिसके बहुवचन के रूप होते हैं, यानी उनको दो तरीके से आप उसको बहुवचन बना सकते हो।